हेलो एवरीवन, जय सिया राम। हम सभी लोग चाहे किसी भी भगवान को या दई देवता को पूजते हों, रोज उनके निमित्त जो है पूजा धूप दीप ज़रूर करते हैं। और आपने भी घर में मंदिर बनाया होगा तो रोज पूजा धूप दीप करने के बाद आपके घर भी इस तरह से जो है उसका सामान बचता है, जो रोज की जोत वगैरह का जो बची होती है उसका हमें विसर्जन करना होता है। हम ऐसे ही उन्हें कहीं भी फेंक नहीं सकते। तो मैं तो इस तरह से इकट्ठा करती रहती हूँ। और कई बार देखिए इस तरह से जो है कई चीज़ों पे भगवान की फ़ोटो छपी होती है, तो मैं उन्हें ना इस तरह से इकट्ठी करती रहती हूँ, क्योंकि अगर हम इन्हें यूँ ही फेंक देंगे और ये कूड़े वगैरह में जाएँगी, पैरों में आएँगी तो दोष ही हमें लगेगा। और कई बार क्या होता है, भगवान के जो हम आसन वगैरह बिछाते हैं, पर्दे होते हैं, उन पर आँच लग जाती है, तो इस तरह से जो है वो खंडित हो जाते हैं। उसके बाद हम उन्हें पूजा में भी नहीं ले सकते। तो मैं इस तरह से सभी चीज़ें इकट्ठी करती रहती हूँ। या देखिए कई बार प्रसाद में इस तरह की छोटी छोटी फोटो मिल जाती हैं, या हम खुद भी कई बार ले आते हैं। अब ना तो सबको पॉसिबल होता है कि हम मंदिर में ही रखें, और रख भी लेते हैं तो उनको एक टाइम के बाद जो है ना थोड़ी खराब होने लगती हैं, जो है हमें विसर्जन करना ही पड़ता है। तो आज मैं आपको बता रही हूँ कि मैं किस तरह से इन चीज़ों का विसर्जन करती हूँ। तो देखिए यूं ही कहीं पेड़ वगैरह के नीचे बिल्कुल ना रख के आए। देखिए इससे जो है हमें दोष तो लगेगा ही, साथ में जो हम अपने धर्म का क्या प्रचार कर रहे हैं, लोग हम पे हंसते हैं, तो हम ही अपने जो है धर्म को खराब कर रहे हैं। तो इस तरह से देखिए सभी फोटो को, मूर्तियों को मैं एक जो है पॉलीथीन में डालती रहती हूँ। जब मुझे लगता है हाँ थोड़ा इकट्ठा हो गया है, उसके बाद जो है मैं इसका विसर्जन करती हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं, नदियों में इसे प्रवाहित कर आते हैं, ये यूं जो के तो ही उनमें पड़े रहते हैं, ये उसमें घुलते नहीं हैं और उल्टा जो है दूषित करते हैं, एनवायरनमेंट को खराब करते हैं। तो देखिए आप सबसे पहले तो क्या करें, जितनी भी जैसे इसमें मान लीजिए प्लास्टिक की ये पन्नी लगी हुई है, ये जो है किसी भी तरह से जो है पूरी ना घुलती नहीं है, नष्ट नहीं होती है, तो इसको आप अलग अलग कर लें। तो आप उनमें से जो है निकाल लें, जो भी चीज़ें भगवान से रिलेटेड हो उन्हें अलग कर लें। और बाकी जिन चीज़ों को आप निकाल सकते हैं, जैसे देखिए ये प्लास्टिक का पीछे लगा हुआ है, इसको मैं अलग कर लूंगी। जितनी भी चीज़ें हैं आप इस तरह से खोल खोल के अलग कर लें। और ये देखिए गत्ता ही है इसमें अंदर, मैंने थोड़ा सा दबा के देखा। उसके बाद कईयों में कांच लगा होता है, उस कांच को अलग कर लें। और ये देखिए ये मेहंदी है सूखी, तो ये सब चीज़ें जो अलग करनी है, जिन्हें मेरे को विसर्जन करना है, उन्हें मैं खोल खोल के अलग कर रही हूँ। डिब्बियों में से निकाल लूंगी, क्योंकि डिब्बियाँ थोड़ी विसर्जन में डालूंगी, उनका तो वो तो गलेंगी नहीं, तो डिब्बियाँ मैं अलग कर लूंगी। डिब्बियों को आप फेंक सकते हैं स्टिकर वगैरह हटा के। बाकी पेपर है या जो सामान है, कपड़े हैं, वो आप अलग कर लीजिए। तो देखिए ये जो मैं इसमें भगवान की फोटो है ना, इसमें इसको अलग कर लूंगी, ये सीढ़ी निकाल लूंगी, सीढ़ी का भी कुछ खराब नहीं हो रहा। और ये देखिए ये पन्नी अलग निकाल लूंगी। इस तरह से मैं एक एक चीज को खोल खोल के अलग कर लेती हूँ। देखिए हमें जितना हो सके अपने हिसाब से अच्छे से अच्छे करके चलना चाहिए, क्योंकि देखिए हम एक दूसरे को ज्ञान बांटें और खुद कुछ ना करें उससे कोई फायदा नहीं है। अपने स्केल पे हम क्या कर सकते हैं, हमें वो करना चाहिए। मैं भी आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ और मुझे लगता है कि अगर एक दूसरे को बता के हम इस तरह से जो है किसी के भी मन में ये भावना उत्पन्न भी करें ना कि क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, और वो उस हिसाब से करता है, तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। अगर दस लोगों ने देखा सुना, उसमें से कोई दो भी मेरी बात को सुने और अपनाए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और लगेगा हाँ मैं भी अपने जो है भगवान के नाम पे कुछ थोड़ा बहुत जो है पुण्य कमा पा रही हूँ या कुछ कर पा रही हूँ।
तो देखिए इस तरह से एक एक चीज़ को मैं खोल लूँगी। उसके बाद हमारे घर में ही कच्ची जगह है तो हम गड्ढा खोद लेते हैं इस तरह से। और अगर आपके घर में नहीं है तो पार्क वगैरह होते हैं जो, आप उनमें जाके देख लें कोई सेफ़ साइड, उसमें कर लें, कोई खेत हो आपके आसपास उसमें कर लें। तो जहाँ भी आपको लगे कि ये एक जगह है, कच्ची मिट्टी वगैरह है यहाँ पे, बहुत सारी ऐसी जगह अगर आप ढूंढेंगे ना तो यकीन मानिए आपको आपके आसपास ही मिल जाएँगी। ग्रीन बेल्ट सब जगह होती है। तो आप अच्छे से देख लीजिएगा और अच्छे से जो है सारे सामान को खोल वगैरह ले करके उसके बाद आप इसमें डाल दीजिएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, आप जो भी कपड़े हैं, चुन्नियाँ हैं, सब कुछ इस तरह से डाल सकते हैं। लेकिन प्लास्टिक की पन्नियाँ वगैरह हो ना, उन्हें मत डालिएगा, उन्हें आप निकाल लीजिएगा खोल के अच्छे से, ना ही ये जो प्लास्टिक की जो आपने सामान वगैरह रखा हो वो निकाल लीजिएगा। हो सके आप जितनी चीज़ें जो आपकी मतलब घुल मिल जाए, जिनकी खाद बन जाए, आपको वही डालनी है। ये पन्नियाँ वगैरह आपको पता है कई सौ सालों तक नहीं जो है ना डिकम्पोज नहीं होती हैं, तो इन्हें मत डालिएगा। बाकी आप देख लीजिएगा भगवान की जितनी भी फोटो हो, मूर्तियाँ हों, आप इस तरह से विसर्जित कर सकते हैं। तो मैंने भी अच्छे से सारी चीज़ें जो है दिखवा ली थी, ढूंढवा ली थी। उसके बाद मैंने ये गड्ढा कर लिया है। और अगर आप कहते हैं कि देखिए हमारा तो इतना सामान होता ही नहीं है, हमें गड्ढे की ज़रूरत नहीं है, तो मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। जितनी भी सारी चीज़ें हों छोटी मोटी, आप एक तसले में या किसी बर्तन में रख लें और फिर आप उसमें जो है आग लगा दें और वो आग में जल जाएँगी, उसकी भभूति बन जाएगी। आप इस तरह भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है मेरे पास जगह भी है कच्ची और ये जो कपड़े वगैरह हैं, ये जो भगवान की मूर्तियां हैं, मुझे लगा कि अगर जगह है और मैं दबा सकती हूँ तो ये ज़्यादा अच्छा है। बाकी जो धूपबत्तियाँ वगैरह होती है ना, जो पूजा की बची हुई रुई वगैरह होती है, वो तो मैं जला देती हूँ, लेकिन ये चुन्नी वगैरह मुझे थोड़ा लगा कि दबाई लूँ तो ज़्यादा अच्छा है, तो मैंने दबा ली है। और ये देखिए जो हम हवन वगैरह करते हैं उसके बाद राख वाख बच जाती है, ये सब मैं इसमें दबवा दूंगी। और आप भी इस तरह अगर आपके पास स्पेस हो तो दबा सकते हैं, नहीं तो मैंने आपको बता दिया जला सकते हैं। पर प्लीज़ मंदिरों में पेड़ों के नीचे ना रख के आएँ। प्लीज़ भगवान को जो है ना, हमें बहुत दोष लगता है इस तरह से रखने में। आप उतनी ही चीज़ें, उतनी मूर्ति खरीदें जितनी आप अपने घर में रख सकें, संगवा सकें, ज़्यादा मत खरीदिए। और अगर आ जाती हैं, होती हैं, ले आते हैं, खंडित हो जाती हैं, तो उसके बाद अच्छे से प्रॉपर उनका विसर्जन करें। उन्हें जो है ना रुलने के लिए यूं ही पेड़ों के नीचे या मंदिर के किनारे पे या फिर जो है नदी के किनारे पे ना छोड़ें। मेरा आपसे हाथ जोड़ के ये निवेदन है। तो देखिए इस तरह से हमने दबा दी है। उसके बाद हमने इस तरह से गड्ढा भर दिया है। आप चाहें तो निशानी के तौर पर इस पर कोई पौधा भी लगा सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। तो आप पौधा लगा दें, लेकिन मैं आज पौधा नहीं लगा रही कोई भी। मैं इसी तरह से जो है गड्ढे को बंद कर दूंगी और यहाँ पे इस तरीके से मैंने इसे दाब दिया है और अपने आप ही इसकी खाद बन जाएगी, अपने आप ही ना अंदर मिट्टी में मिल जाएगा। मैंने सारी चीज़ें अच्छे से देखी थी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम लिखना ना भूलें। जय सिया राम।